Hello friends, welcome to back और यूट्यूब एजुकेशन चैनल। तो इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ बात करी standard seventh Hindi chapter number five का। यहाँ पे आपको मैंने पूरा पाठ करा दिया है, पूरा कहानी मैंने आपको समझा दिया है। तो इस वीडियो में हम लोग dharti ki saan का शब्दार्थ और अभ्यास करेंगे। शान, वैभव, गौरव, मुख, प्रवाह, वहेड़, धरती का पृथ्वी, धरा, अंबर का आकाश, नभ, ज्वाल का अग्नि, भूचाल का भूकंप, फिर यहाँ पे भाल का ललाट, कपाट मतलब सॉरी कपाल, भ्रुकुटी का भव और काल का समय, मतिमान का यहाँ पे मतिमान का बुद्धिमान आएगा। तो चलो यहाँ पे आपका अभ्यास आएगा। प्रश्न नंबर दो से स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक आपका होमवर्क है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। आप क्या क्या कर सकते हैं, यानी कि हमको इसे इधर क्वेश्चन क्या पूछा है कि हम क्या क्या कर सकते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन आंसर आपको दिए गए हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। मैं क्वेश्चन नंबर वन क्वेश्चन आपका, आप क्या क्या कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको जो मैंने अभी आपको कहानी बताई उसमें से हमको बताना है। तो यहाँ पे हमको ये पूछा गया कि आप क्या कर सकते हो, तो आप बोल सकते हो कि हम पहाड़ों को भी फोड़ सकते हैं, फिर नदियों के मुख को भी मोड़ सकते हैं, है ना। बाकी आप जो जो कर सकते हो आप लिख सकते हो अपने मन से। फिर विविध क्षेत्रों में मनुष्य ने क्या क्या प्रगति की है, यानी कि अलग अलग क्षेत्र में मनुष्य ने क्या प्रगति की है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं रासायनिक खाद एवं एवं ट्रैक्टर एवं ट्रैक्टर बनाकर। फिर मनुष्य ने कृषि क्षेत्र में समाज का उत्पादन बढ़ाया है। फिर विद्युत विद्युत शक्ति ने चलने वाली मशीनों के द्वारा उसने आधुनिक आधुनिक क्षेत्र में कपड़ा, प्लास, प्लास्टिक, रबड़ आदि की आदि से तरह तरह के उत्पादन किए हैं। फिर यहाँ पे आपका जाएगा भवन निर्माण के क्षेत्र में उसने अनोखी सफलता प्राप्त की है। मोटर, बस, रेलगाड़ी, है ना, ये सब है ना हमारे। फिर ये भी जाएगा आपका हवाई जहाज, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आप इतना लिख देना। और अगर आप चाहो तो मैं इसके लिंक भी आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वर्कबुक के लिंक आपको सेंड कर दूंगी, तो आप उसमें से देख सकते हो। और इन सब के क्वेश्चन आई होप कि वर्कबुक में होंगे ही। तो चलो आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, अन्य जीवों में मनुष्य महान कैसे कैसे है? तो यहाँ पे हमका कोई हमारा आंसर जाएगा, मनुष्य के पास अन्य जीवों की अपेक्षा सोचने सोचने समझने की विशेषण बुद्धि है। फिर इसी बुद्धि के द्वारा उसने अनोखे आविष्कार किए हैं। मनुष्य को वाणी का वरदान मिला है, उसके पास भाषा की शक्ति है, उसके बल पर उसने उसने समस्य मतलब समझता और संस्कृति का विकास किया है। इस प्रकार मनुष्य मतलब मनुष्य के मनुष्य ने प्रगति की है।
मनुष्य ने महान मतलब मनुष्य महान बना है। क्वेश्चन नंबर फोर, काव्य में उल्लिखित प्रकृति के तत्व बनाइए और उसके समानार्थी शब्द लिखिए, समानार्थी शब्द लिखिए।
नहीं
तो यहाँ पे आप लोग अपनी तरफ से लिख सकते हैं समानार्थी, जैसे कि धरती, भूमि, पृथ्वी, है ना, फिर नदी, सरिता, अंबर, आकाश, पवन, हवा, पर्वत, पहाड़, माटी, मिट्टी, फिर अग्नि, आग, ऐसे आप कोई भी समानार्थी लिख सकते हो आपके काव्य में से।
ये भी आप खुद से कर सकते हैं ये भी। सब
अब क्वेश्चन नंबर मतलब प्रश्न नंबर थ्री, निम्नलिखित शब्दों का शुद्ध उच्चारण कीजिए और शब्दकोश के क्रम मतलब शब्दकोश में से उनके अर्थ पूर्ण पूर्ण बनाइए। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले अच्छे से उच्चारण करने हैं, तो ये आपका होमवर्क जाएगा। जैसे हृष्ट, हृष्ट, हाँ, सॉरी, हृष्ट पुष्ण, फिर संवाद, शीघ्र, जौहर, अजनबी, वेदांत, फिर यहाँ पे मुकद्दर, सारदी, फिर वृत्ति, स्पष्ट, है ना। तो यहाँ से आपके शुद्ध उच्चारण जाएंगे। और यहाँ पे फिर आपका यहाँ पे आपको शब्दकोश के क्रम में आपको आता ही होगा I hope. तो अगर नहीं आते तो मेरे को कमेंट कर देना, मैं आपके लिए अलग से बना दूंगी वीडियो।
वीडियो।
अब प्रश्न नंबर फोर, निम्नलिखित काव्य पंक्ति का भावार्थ बनाइए। यहाँ पे आपका जाएगा जैसे पृथ्वी के लाल तेरा हिमगिरी सा भाल, तेरे भ्रुकुटी में तांडव का ताल है। तो यहाँ पे हमारे ये जाएगा, जैसे प्रस्तुत पंक्ति में कवि कहना चाहता है कि जो है पृथ्वी के पुत्र, हे पृथ्वी के पुत्र, तेरे पास हिमालय जैसा ऊंचा दर्ज है, यानी तुम्हारे पास हिमालय जैसा ऊंचा दर्जे का दिमाग है। फिर यहाँ पे आपका जाएगा तर अगर, अगर तू क्रोधित हो जाए, यानी कि अगर क्रोध में अपनी भौह तिरछी कर दे तो उसका वह असर होगा जो शिव के तांडव के ताल में होता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपका फर्स्ट नंबर चला जाएगा। Then second number, गुरु सा मतिमान पवन सा तू गतिमान, तेरी नभ में नभ से भी ऊंची उड़ान है रे मनुष्य तू बड़ा माने, ये तो नहीं है। चलो, चलो स्टार्ट करते हैं। मनुष्य पंक्ति में मतलब मनुष्य पंक्ति में कवि कहना चाहता है कि मनुष्य मनुष्य तुझ में देव गुरु जैसी बुद्धिमत्ता है और तू पवन की तरह गतिमान है, फिर तू आकाश से भी ऊंचा पहुंचने की शक्ति रखता है। तो यहाँ पे आपका ये खत्म होता है। Then यहाँ पे स्वाध्याय आपको खुद से करना, अगर आपको नहीं आता है तो मैं इसके लिए भी अलग से वीडियो बना दूंगी। तो चलिए यहाँ पे आपका ये पार्ट खत्म होता है। तो अगर आप लोग को हमारा वीडियो पसंद है तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइएगा आप लोग को कैसा लगा।